हरे कृष्णा, आप देख रहे हैं True Media का ज्योतिष विज्ञान। ज्योतिष में ग्रहों की स्थिति को संतुलित करने और उनके प्रभाव को बढ़ाने के लिए विभिन्न रत्नों और धातुओं का प्रयोग किया जाता है। ऐसे में चंद्रमा और अन्य ग्रहों की सकारात्मक ऊर्जा को आकर्षित करने के लिए चांदी का छल्ला एक प्रभावी उपाय माना जाता है। मान्यता के अनुसार यदि कोई व्यक्ति हाथ के अंगूठे में चांदी का छल्ला पहनते हैं और इसे धारण करते समय इसके पूरे नियमों का पालन करते हैं तो इसका पूरा लाभ मिलता है। सही तरीके से पहना गया चांदी का छल्ला विशेष रूप से लाभकारी माना जाता है। यही नहीं, जीवन के विभिन्न पहलुओं से सकारात्मक बदलाव आने भी इसके महत्व बन जाते हैं। चांदी धातु मुख्य रूप से चंद्रमा से संबंधित होती है। चंद्रमा मन और भावनाओं का प्रतिनिधित्व करता है। यदि किसी व्यक्ति की कुंडली में चंद्रमा कमजोर या उसे मजबूत करने की आवश्यकता है तो चांदी के छल्ले के हाथ के अंगूठे में पहनने की सलाह दी जाती है। चांदी प्रेम, सौंदर्य और विलासिता के ग्रह शुक्र से जुड़ी हुई है और इसी वजह से चांदी का छल्ला पहनने से इन दोनों ग्रहों के सकारात्मक प्रभाव में वृद्धि होती है। अंगूठे में चांदी का छल्ला पहनने से मानसिक शांति, स्थिरता को बढ़ावा मिलता है। यह मानसिक संतुलन बनाए रखते हुए तनाव और चिंता को कम करने में मदद करता है। यदि हम आयुर्वेद की माने तो चांदी में जीवाणु रोधी गुण भी होते हैं जो शरीर को स्वस्थ रखने में मदद करते हैं। चांदी पहनने से इम्यूनिटी सिस्टम मजबूत होता है और कई तरह की बीमारियों से बचाव होता है। ज्योतिषीय रूप से चांदी का छल्ला पहनने से वित्तीय स्थिति में सुधार आता है और आपके जीवन में वृद्धि आती है। यह धन के प्रभाव को बढ़ाने में मदद करता है और घर में आर्थिक स्थिति सुनिश्चित करता है। अंगूठे में चांदी का छल्ला पहनने से निजी रिश्तों में सुधार आता है। यह प्रेम और सद्भाव को बढ़ाने का भी काम करता है और दूसरों के साथ संबंधों को मजबूत करता है। ऐसा माना जाता है कि चांदी का छल्ला हाथ के अंगूठे में पहनने से आपके भाग्य में वृद्धि होती है और जीवन में सकारात्मक बदलाव आते हैं। यह जीवन के लिए शुभ अवसरों को आकर्षित करता है और सफलता को प्राप्त करने में भी मदद करता है। दोस्तों, ये जानकारी आपको कैसी लगी हमें आपके भावपूर्ण कमेंट्स इस वीडियो के कमेंट्स बॉक्स में चाहिए और अधिक जानकारी चाहते हैं तो इस वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। हरे कृष्णा।
वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।